हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम कवर करेंगे Kommunitas का जो है Millionaire Program क्या है और ये जो है Millionaire Program Kommunitas ने अराउंड आज से एक महीना पहले अपने Telegram चैनल, Twitter और हर जगह जो है आ, साझा किया, अनाउंस किया था कि Millionaire Program Kommunitas का आने वाला है। तो ये अराउंड ईयर एंड पे Kommunitas ने अनाउंस किया है, तो हम इसको प्लान फॉर द फ्यूचर कह सकते हैं क्योंकि नया साल शुरू होने में एक ही महीना रह गया है। इसको हम strategic thinking for maximum impact भी कह सकते हैं। ज़्यादा इम्पैक्ट हासिल करने के लिए एक स्ट्रेटेजिक थिंकिंग है, प्लान है, ठीक है। और यहाँ पे हम सबसे पहले मैं आप सबका धन्यवाद कर लूँ वीडियो ज्वाइन करने के लिए, आज में, आज मेरे वीडियो में जो है आने के लिए, जुड़ने के लिए आप सबका धन्यवाद। मैं आपके साथ में जो है Kommunitas से जुड़ी सारी अपडेट्स अपने चैनल के माध्यम से आपके साथ में साझा करता रहता हूँ। Telegram पे अगर आपने मुझे ज्वाइन नहीं किया है, Twitter पे फॉलो नहीं किया है, कर लें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल मैंने आपके साथ में शेयर कर ली है मेरी। तो Kommunitas का जो है Millionaire Program टॉपिक पे आ जाते हैं। क्या है, पार्टनर्स किसको कहा जाता है, प्रोग्राम ये क्या है, इससे क्या बेनिफिट मिलेंगे, Kommunitas को क्या बेनिफिट मिलेंगे, Millionaire Partners को क्या बेनिफिट मिलेंगे, सारी कुछ इस आज के वीडियो में हम कवर करेंगे। देखें, सबसे पहले सिंपली अगर देख लें Kommunitas के जो एक करोड़ KOM टोकन जिसने स्टैक किया है ना, तो वो एक करोड़ KOM टोकन स्टैकर्स जो है उनको मिलियनेयर पार्टनर कहा जाएगा कि वो मिलियनेयर पार्टनर है। साथ ही साथ उनको कुछ पर्क्स और बेनिफिट भी मिलेंगे, वो भी हम कवर करेंगे वीडियो में। अच्छा, यहाँ पे हम ये भी देखेंगे कि क्या उससे दूसरों को कोई फर्क पड़ रहा है और क्या जो हमारे प्राइवेट पार्टनर थे या जो medium stake, medium amount of token जिन्होंने स्टैक किया या किसी ने कम टोकन स्टैक किया है, तो क्या उनके बेनिफिट्स को उठा के Kommunitas ने मिलियनेयर पार्टनर को दे दिया है क्या? ये सारी चीजें हम वीडियो में आज के कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आ, ये देख लें कि ये चीज शुरू कैसे हुई, कहाँ से आई, क्यों सोचा गया इसको। तो Kommunitas जो अपने इंसेप्शन के टाइम से, जब से Kommunitas शुरू हुआ है तब से Kommunitas अपने फीडबैक और सजेशंस जो कम्युनिटी की तरफ से Kommunitas को आते हैं उनको जो है एनालाइज करता है और एनालिसिस के बाद में उनको इम्प्लीमेंट करता है प्रोग्रेस के लिए और ग्रोथ के लिए। तो ये भी जो है प्राइवेट पार्टनर्स की तरफ से एक सजेशन था कि एक Millionaire Program होना चाहिए जो टॉप टोकन होल्डर्स हैं उनके लिए। तो यहाँ पे इसको अगर हम यूँ कहें कि remember the top token holders, तो वाकई ये ऐसी चीज़ है, टॉप टोकन होल्डर्स को यहाँ पे रिमेंबर किया गया है, उनको जो है रिवार्डिंग है उनके लिए, उनके लिए सपोर्टिव भी है, ठीक है। साथ ही साथ ये सभी को, हाँ, जो मीडियम टोकन होल्डर्स हैं या स्मॉल टोकन होल्डर्स हैं उनके लिए इंकरेजिंग है।
उनको इनकरेज करेगा कि वो जो है मिलियनेयर पार्टनर बने। इस तरीके से ये बेनिफिटिंग टू ऑल है, कोम को एज अ लॉन्च पैड ये बेनिफिट करेगा, कम्युनिटी को भी ये बेनिफिट करेगा, टॉप टोकन होल्डर्स को भी बेनिफिट करेगा। साथ ही साथ यहाँ पे हम ये देख लें कि क्या जो मीडियम टोकन होल्डर्स थे उनको कोई फर्क पड़ा है क्या, स्मॉल टोकन होल्डर्स को कोई फर्क पड़ा है क्या, क्या उनके बेनिफिट्स को उठा के Kommunitas ने Millionaire Partners को दे दिया है क्या, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो वो सारी चीजें हम देखेंगे इस स्लाइड में। एक्सटर्नल एंड इंटरनल बेनिफिट्स क्या मिलने वाले हैं Millionaire पार्टनर को, तो यहाँ पे हम ये देख लेंगे जो Kommunitas के ऊपर जो प्रोजेक्ट लॉन्च होते हैं उनको जो वो जो फीस Kommunitas अपने लॉन्च पैड पर उन प्रोजेक्ट से लेता है उस फीस का पाँच परसेंट Kommunitas अपने Millionaire पार्टनर को देगा मंथली बेसिस पे। तो यहाँ पे मैं ये बता दूं कि Kommunitas के ऊपर कई सारे प्रोजेक्ट आते हैं, every month around seven to eight, जब बुल थोड़ा मार्केट अच्छी होती है। अभी जो है मार्केट थोड़ा डाउन है तो अराउंड फिर भी four to five to six project जो है Kommunitas के लॉन्च पैड के ऊपर मंथली आते हैं। तो उनके थ्रू जो फीस कलेक्ट होती है उसका जो है Kommunitas उस फीस से, उस टोटल फीस का, यानी कि चाहे वो प्राइवेट आईके हो, आईकेओ हो या पब्लिक आईकेओ हो, ठीक है, या चाहे वो प्रियोरिटी प्रोजेक्ट हो या नॉन प्रियोरिटी प्रोजेक्ट हो, किसी भी तरीके का प्रोजेक्ट हो, उससे जो फीस कलेक्ट हुई है उसका पाँच परसेंट Kommunitas अपने Millionaire पार्टनर को दे देगा। पहला बेनिफिट। दूसरा बेनिफिट, एक्सक्लूसिव प्राइवेट डील्स, जो आ, अगर कोई ऐसी डील जो है Kommunitas के पास आती है जो बहुत एक्सक्लूसिव है, उसको Kommunitas अपने आ, जो Millionaire पार्टनर है उनके साथ में शेयर करे। कुछ ऐसी डील्स होती हैं कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स की जो कि जिसका ज़्यादा अलोकेशन नहीं होता, तो जाहिर सी बात है उसको आ, बड़े लेवल पे शेयर करने से उसके बेनिफिट जो है नहीं मिल सकते, तो वो जो है एक्सक्लूसिव प्राइवेट डील्स जो है वो सबसे पहले Millionaire पार्टनर को शेयर की जाएगी। साथ ही साथ Kommunitas की जिन प्रोजेक्ट्स के साथ में मार्केटिंग पार्टनरशिप होती है उनके जो टोकन्स Kommunitas के पास आते हैं उसका जो है एयर ड्रॉप जो Kommunitas को मिलता है उनके थ्रू मार्केटिंग टोकन्स का, वो जो है Kommunitas जो है अपने Millionaire पार्टनर के साथ में साझा करेगा। यहाँ पे इन सारे बेनिफिट्स में आप देख सकते हैं कहीं भी Kommunitas ने मीडियम जो स्टैकर्स हैं या लो कोम टोकन के जो जिन्होंने स्टैक किया उनके बेनिफिट को उठा के Millionaire पार्टनर को नहीं दिया है, बल्कि अपने खाते में से बेनिफिट्स को Kommunitas ने Millionaire पार्टनर को दिया हुआ है। जो Kommunitas को जो बेनिफिट्स आते थे, फीस आती थी, उनमें से जो है उन बेनिफिट्स को Kommunitas अपने पास बेनिफिट्स आने वाले बेनिफिट्स को Kommunitas ने जो है वो Millionaire पार्टनर के साथ में साझा किया हुआ है। यहाँ पे अच्छा मोटा मोटा एक रफ सा कैलकुलेशन देख लेते हैं कि मंथली बेसिस पे जो फ़ीस शेयर करने की बात है तो वो किस, क्या, किस तरीके से शेयर होगी, एक रफ कैलकुलेशन देख लेते हैं। अगर चार लाख जो है मंथली रेज होता है Kommunitas अपने लॉन्च पैड पे अलग अलग प्रोजेक्ट्स का मिलाकर, सबका मिलाकर अगर चार लाख का रेज करता है तो एक मिलियनेयर पार्टनर को 200 डॉलर जो है मंथली उस महीने जाएगा। अगर छह लाख डॉलर Kommunitas रेज कर रहा है और तीन मिलियनेयर पार्टनर है तो हर पार्टनर को 300 डॉलर जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पे अलग अलग कैलकुलेशन है 500 डॉलर 600 डॉलर तक भी जा सकता है एक मिलियनेयर पार्टनर को मंथली। ये डिपेंड करता है कि उस टाइम पे कितने मिलियनेयर पार्टनर हैं, साथ ही साथ डिपेंड करता है कि Kommunitas ने उस महीने में रेस कितना किया है। लेकिन अगर आप पास्ट रिकॉर्ड देखें Kommunitas का तो अराउंड लमसम Kommunitas के लॉन्च पैड के ऊपर मंथली जो है चार से छह प्रोजेक्ट तो आते ही आते हैं अभी बियर मार्केट में भी। तो ये हो गया जो है बेनिफिट जो मिलियनेयर पार्टनर को मिलेंगे, अच्छे बेनिफिट्स हैं। अब यहाँ देख लेते हैं कि रिक्वायरमेंट क्या है, किस तरीके से Millionaire पार्टनर बना जा सकता है। तो देखिए simple requirement is just one requirement, one crore KOM token जो है स्टैक पे होने चाहिए, स्टैक किया हुआ होने चाहिए। स्टैक करने के बाद में, अच्छा ये वन करोड़ कोम टोकन इकट्ठा एक बार में किसी ने स्टैक किया हो ऐसा जरूरी नहीं है। आपने अगर पास्ट में स्टैक किया है, मान लें आपने पहले 20 लाख टोकन स्टैक किए थे, फिर पित्ती, फिर जो है आपने 10 लाख कोम टोकन स्टैक किए थे, फिर 25 लाख, वो सारे पीछे का सब रिकॉर्ड मिला के स्टैकिंग लॉन्च पैड के ऊपर, लॉन्च पैड के ऊपर, Kommunitas के लॉन्च पैड के ऊपर जो है सब टोकन आपके मिला के एक करोड़ बनने चाहिए। अगर एक करोड़ बन रहे हैं तो वो जो है उसके बाद में आप at the rate Robbie six seven eight के ऊपर आप जो है सिंपली मैसेज करें, अपने वॉलेट एड्रेस को दें और आप Millionaire पार्टनर बन गए। That's all, यही रिक्वायरमेंट है। तो ये जो है this is key to the success, ठीक है। यहाँ पे आप जो है अगर इसको सही तरीके से देखें तो इसमें बेनिफिट सबको है, हर किसी को बेनिफिट है। यहाँ पे स्मॉल टोकन होल्डर्स को भी बेनिफिट है, मीडियम टोकन होल्डर्स को जो Millionaire पार्टनर बन रहे हैं उनको भी है, साथ ही साथ Kommunitas लॉन्च पैड को भी एज अ होल यहाँ पे बेनिफिट मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर आपका कोई सजेशन है, कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। यहाँ पे Kommunitas जो है वर्किंग वर्क करता रहता है हार्ड बेनिफिट देने के लिए अपने Kommunitas को, इन्वेस्टर्स को, हर किसी को। और Kommunitas अपने Telegram ग्रुप में काफ़ी एक्टिव भी होता है, वहाँ पे भी आप ज्वाइन कर लें। कोई भी सजेशन हो आप जो है वहाँ पे साझा भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ में आज का वीडियो यहाँ पे एंड होता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Twitter पे फॉलो कर लें, Telegram पे भी मुझे ज्वाइन करना नहीं भूलिएगा। मैं सारी डिटेल और सारे लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके साथ में साझा कर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Kommunitas के फिर कोई अपडेट को लेकर। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।